नमस्कार दोस्तों, अफगानिस्तान के अंदर किस तरह की सरकार होगी हम सबको पता है कि तालिबान ने पूरी तरह से कैप्चर कर लिया है और जाहिर सी बात है तालिबान वहां पर सरकार बनाने वाला है। लेकिन ये सरकार किस तरह की होगी, कैसे गवर्न किया जाएगा, क्या बाकी के देश इसको रिकॉग्नाइज करेंगे कि नहीं करेंगे, ये बहुत बड़ा प्रश्न है। और एक आप कह सकते हो कि बहुत ही हिस्टोरिक मूवमेंट है पूरे अफगानिस्तान के लिए। यहां से उसकी जो दिशा है और दशा है वो काफी हद तक बदल सकती है। लेकिन यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट चीजें सामने आई हैं, जैसे कि ये बताया गया है कि अफगानिस्तान का जो Supreme Leader है, जो सबसे हाईएस्ट लीडर है, वो होने वाला है hibatullah akhundzada. इसको तालिबान ने कंफर्म कर दिया है। तो इसी के बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली है कौन ये और ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, ये पर्सनालिटी, इसकी हिस्ट्री क्या रही है और ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट से जो अफगानिस्तान की सरकार है वो यहां पर किस तरह की सरकार बनाने वाली है उसको भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपको सिंपली हमारे ऐप को डाउनलोड करना है या फिर study I Q dot com पर जा सकते हैं। जितने भी कोर्सेज हैं आपको वहां पर अवेल करा दिए जाएंगे। चलिए यहां पर देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है यूनाइटेड स्टेट्स ने अपना जो ट्रूप्स का विड्रॉल है वो ऑलरेडी कर दिया है और उसके बाद जो तालिबान है वो यहां पर अपना जो गवर्नमेंट बनाएगी, सरकार बनाएगी, उसका जो पूरा फॉर्मेशन होगा, किस तरह का स्ट्रक्चर होगा, उसको बहुत ही जल्द एक या दो दिन में अनाउंस कर सकती है। बेसिकली इसके बारे में यहां पर जो कतर है, आपको पता है कि जो तालिबान का अभी तक जो भी कुछ हो रहा था, जो भी उसका पॉलिटिकल ऑफिस है, वो एक प्रकार से कतर बन गया था और वहीं पर उसका जो डेप्यूटी हेड है उसके द्वारा अनाउंस किया गया कि इसके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है वो हो चुका है और एक या दो दिन के अंदर पूरे फॉर्मल स्ट्रक्चर को हम अनाउंस कर देंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये बहुत ही क्रूशियल मोमेंट है पूरे अफगानिस्तान के लिए। और यहां पर सबसे बड़ी बात जो सामने निकल कर आने वाली है इस गवर्नमेंट के बाद कि क्या बाकी के देश इस गवर्नमेंट को रिकॉग्नाइज करेंगे कि नहीं, क्या तालिबान का रिप्रेजेंटेटिव होगा पूरे यूनाइटेड नेशंस के अंदर। You can just imagine, आज तक कभी किसी ने नहीं सोचा था कि तालिबान रिप्रेजेंट करेगा यूनाइटेड नेशंस के अंदर, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आप कह सकते हो कि एक रियलिटी बन सकता है, बहुत ज्यादा चांसेस हैं। तो चलिए यहां पर जो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कंफर्म क्या किया गया है। जो कंफर्मेशन आया है उसमें यह बोला गया है कि जो अफगानिस्तान है उसमें Supreme Leader का रूल होगा, मतलब एक ऐसा लीडर जो सभी चीज के ऊपर कंट्रोल करता हो। अब जब मैंने इसके बारे में पढ़ा तो मुझे याद आ गया उसका जो पड़ोसी देश है ईरान। आपको पता होगा जो ईरान है वहां पर भी कुछ इसी तरह का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। वहां का जो Supreme Leader है वो है अयोतुल्ला खमाइनी और उसके नीचे जितने भी चीजें वर्क करती हैं, जैसे गार्डियन काउंसिल हो गया, प्रेसिडेंट हो गया, पार्लियामेंट, आप कह सकते हो कि इन लोगों के द्वारा कोई भी डिसीजन लिया जाएगा, अल्टीमेट पावर यहां पर Supreme Leader के पास होती है। इनफैक्ट रिसेंटली आपने देखा होगा ईरान के अंदर इलेक्शन हुआ था, तो ये जो प्रेसिडेंट थे प्रेजेंट में वो आपके चले गए। उसके बाद जो नया प्रेसिडेंट आया था वो एक तरह से आप कह सकते हो कि पूरी तरह से जो Supreme Leader है उन्हीं के अंदर वर्क करता है। तो ये आपको इस तरह की चीजें देखने को मिलती है, मतलब पूरी तरह से आप डेमोक्रेसी एक नहीं कह सकते जिस तरह का इलेक्शन हुआ था, वैसा ही कुछ अब हमें अफगानिस्तान के अंदर देखने को मिल रहा है। तो वहां का जो Supreme Leader है, मैंने आपको बताया, ये जो पर्सन है hibatullah akhundzada, इसके पास सारी पावर होने वाली है और गवर्निंग जो काउंसिल है, जैसे कि यहाँ पर गार्डियन काउंसिल हो गया, जो भी काउंसिल वगैरह होगा उसके अंदर बाकी के लीडर्स होंगे, वो भी इसी के द्वारा कंट्रोल किया जाएगा और उसके नीचे प्रेसिडेंट होगा, राइट। तो प्रेसिडेंट का भी आपको स्ट्रक्चर देखने को मिल सकता है। थोड़ी बहुत जो इलेक्शंस वगैरह कराना है वो भी तालिबान दिखाएगा, कराने की कोशिश करेगा। और यहाँ पर अगर आप उनके स्टेटमेंट देखोगे तालिबान के, उनके द्वारा बोला गया है कि यहाँ पर कैबिनेट वगैरह होंगे, डिस्कशंस किए जाएंगे और ये जो गवर्नमेंट है, इस्लामिक गवर्नमेंट है, वो आपका मॉडल फॉर द पीपल होगा, लोगों के लिए भलाई के लिए होगा। इसके अलावा यहाँ पर बाकी के भी लीडर्स होंगे तालिबान के, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, बट इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि ये जो Supreme Leader है वो आपका hibatullah akhundzada होने वाला है। तो क्वेश्चन अब ये आता है कि ये जो पर्सन है शेख hibatullah akhundzada, ये है कौन एग्जैक्टली, कैसे ये प्रोमिनेंस में आया? देखिए, ये आपका जो Supreme Leader बना तालिबान का, मतलब तालिबान का तो ये Supreme Leader है ही इस, इस समय, तो ये बना था 2016 के बाद, क्योंकि 2016 तक यहां पर अगर आप देखोगे तो तालिबान का लीडर हुआ करता था अख्तर मंसूर, ये भी काफी न्यूज में रहता था। इसको यहां पर यूएस के ड्रोन के द्वारा मार दिया गया था ऑन अफगानिस्तान पाकिस्तान बॉर्डर, जो अफगानिस्तान पाकिस्तान का बॉर्डर है यहां पर, इसको ड्रोन के माध्यम से मार दिया गया था। उसके बाद इसको लीडर बना दिया गया तालिबान का, Supreme Leader. इसके हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो इसका जन्म बेसिकली आप कह सकते हो यहाँ पर कांधार, आपको पता होगा कि ये जुड़ा हुआ है आपका पाकिस्तान के साथ इधर ही, तो कांधार के जस्ट बाहर अगर आप देखोगे तो इसका जन्म होता है पंजवई डिस्ट्रिक्ट में। और ये इसका जो पूरा पढ़ाई है सब कुछ है मदरसाज में आपको देखने को मिलता है, रिलीजियस स्कूल में इसकी पूरी पढ़ाई होती है। और आगे चलकर क्या होता है, सोवियत इन्वेजन के बाद 1979 में आपको याद होगा सोवियत ने इन्वेड कर दिया था अफगानिस्तान में, तो उसके बाद ये बलूचिस्तान चला जाता है। और आपको पता ही है कि यहाँ पर जब भी कुछ होता है अफगानिस्तान के अंदर तो तालिबान के लोग हमेशा बलूचिस्तान आ जाते थे, तो इसकी फैमिली वहां पर एक तरह से शिफ्ट कर जाती है। 1980s में क्या करता है कि सोवियत से लड़ने के लिए ये ज्वाइन कर लेता है इस्लामिस्ट रेसिस्टेंस। तो यहां पर जो रिलीजियस स्टूडेंट्स की बॉडी वगैरह है उसके अंदर ये ज्वाइन कर लेता है और आगे चलकर ये रिलीजियस एडवाइजर बन जाता है। देखिए यहीं से इसकी शुरुआत होती है तालिबान के साथ। रिलीजियस एडवाइजर बन जाता है किसका, जो तालिबान का फाउंडर था। आपको पता है तालिबान को दो लोगों ने फाउंड किया था, एक तो है आपका मुल्ला मोहम्मद उमर जो कि मर चुका है, और दूसरा है बरादर, ठीक है, बरादर अभी भी प्रेजेंस में है, मैं आपको आगे इसके बारे में बताऊंगा। तो दोनों के द्वारा इसको फाउंड किया जाता है तालिबान को। तो ये जो पर्सन है उमर, काफी इंपॉर्टेंट पर्सन था ये, इसका रिलीजियस एडवाइजर बन जाता है। और आगे चलकर जब सोवियत छोड़ देती है, चली जाती है वापस, तो 1990s में तालिबान के साथ इसका एसोसिएशन आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए इसका जो बैकग्राउंड है वो स्कॉलर स्कॉलरली बैकग्राउंड है, जो रिलीजियस टीचिंग्स वगैरह हैं उसका बैकग्राउंड था ये। तो रिलीजियस लीडर के तौर पर ये जाना जाता था, ना कि मिलिट्री कमांडर के तौर पर। लेकिन जब अफगानिस्तान के अंदर धीरे धीरे अलग अलग प्रोविंस के ऊपर कैप्चर करना स्टार्ट किया तालिबान ने, तो वहां पर इसको अपॉइंट कर दिया गया to oversee the law and order. तो ऑल्दो ये उसका बैकग्राउंड नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी इसको अलग अलग जो पद है वो दिया गया। और आगे चलकर 1996 में आपको पता है तालिबान रूल करता है अफगानिस्तान के अंदर, तो उस समय भी इसको बहुत सारे पोस्ट दिए गए थे। और फिर 2001 में यूएस जो है वो आपका इन्वेड कर देता है, उसके बाद तालिबान खत्म हो जाती है, एक तरह से मतलब उसको हटाने की कोशिश किया जाता है तालिबान को। तो वहां पर अब क्या होता है कि इसको हेड बना दिया जाता है मिलिटेंट ग्रुप्स काउंसिल का, जो रिलीजियस स्कॉलर्स होते हैं उसका हेड बना दिया जाता है। और अभी तक अगर आप देखोगे तो ये बहुत लो प्रोफाइल रहता था, मतलब ये कोई बहुत ज्यादा बाहर निकलकर सामने नहीं आता था, क्योंकि अगर ये सामने आता था आप यूं समझो कि यूएस जो है वो ड्रोन वगैरह स्ट्राइक करके फिर मार देता। तो ये अपने आप को काफी लो प्रोफाइल रखने की कोशिश किया और यहां पर बहुत कम स्टेटमेंट आते थे इसके, जब भी कोई इस्लामिक हॉलीडेज वगैरह होता था तभी ये अपना स्टेटमेंट वगैरह जारी करता था। तो ये अभी तक आपको देखने को मिलेगा। और 2016 से मैंने आपको पहले ही बता दिया ये आपका लीडर बना हुआ है तालिबान का और ये अब Supreme Leader होने जा रहा है अफगानिस्तान का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि फिर बरादर का क्या होगा, मतलब बरादर तो सबसे इंपॉर्टेंट एक और पर्सनालिटी है, मैंने आपको बताया ये को फाउंडर है तालिबान का तो ओमार के साथ, राइट। तो बरादर जो है एक प्रकार से आप कह सकते हो हेड ऑफ द गवर्नमेंट होने वाला है। जैसे हमारे देश में आपने सुना होगा ना, जो हेड ऑफ द स्टेट होते हैं वो प्रेसिडेंट होते हैं, तो वैसे ही आप वहां पर भी आप यूं समझ सकते हो कि वहां पर Supreme Leader आपका akhundzada होने वाला है और हेड ऑफ द गवर्नमेंट है वो बरादर को बनाया जाएगा मोस्ट प्रोबेबली, ताकि जो डे टू डे अफेयर्स है वो इसके द्वारा देखा जाएगा। और बाकी के कई सारे टॉप तालिबान के लीडर्स हो गए, जैसे तालिबान का डेप्यूटी हो गया हक्कानी, उसको भी अपॉइंट किया जाएगा। इसके अलावा खुद जो मुल्ला उमार है, जो फाउंडर है, उसका बेटा है इस समय मौलवी मोहम्मद यकूब, उसको भी अपॉइंट किया जाएगा सरकार के अंदर। तो ये सभी लोग आपको देखने वा, मिलने वाले हैं। अब देखते हैं एग्जैक्टली क्या निकल कर आता है, वो आपको बाद में पता चलेगा, लेकिन अभी तक यही हमारे पास न्यूज है, खबर है। इसके अलावा क्वेश्चन आता है कि क्या ये लोग सेरेमनी वगैरह करेंगे, जैसे कि हर किसी देश में होता है कि जब भी कोई नई सरकार बनती है तो सेरेमनी किया जाता है। तो इनका भी कहना है जी हाँ, हम भी प्रेसिडेंशियल जो पैलेस है काबुल में, वही प्रेसिडेंशियल पैलेस आपको याद होगा इस तरह की तस्वीर सामने आई थी फिफ्टींथ अगस्त को इन्होंने कैप्चर कर लिया था काबुल को, और इसके अंदर आप देख सकते हो किस तरह से गन वगैरह लेकर बैठ गए थे। ये यहीं पर अशरफ गानी जो है वो यहीं बैठता था, तो वहीं पर इसका सेरेमनी वगैरह भी होगा। क्वेश्चन यह होगा कि क्या ये इंक्लूसिव गवर्नमेंट होगी, ये तो बहुत बड़ा प्रश्न है ना। तो देखिए यहां पर तालिबान ये कह रहा है कि हम टोटलिटेरियन गवर्नमेंट नहीं रखेंगे, खुद का पूरा शासन नहीं रखेंगे। यहां पर जितने भी एथनिक कम्युनिटीज हैं वहां पर, चाहे पश्तून हो गए, पश्तून का तो ये बना ही हुआ है, इसके अलावा यहां पर जो तजिक वाला पॉपुलेशन हो गया, हजाराज हो गए, बहुत सारे एथनिक कम्युनिटीज हैं, माइनॉरिटीज हैं, उनका भी रिप्रेजेंटेशन सरकार में होगा। अब देखना होगा कि क्या ये एक्चुअल में वो लोग करेंगे और या फिर क्या ये सिंबॉलिक होने वाला है, क्या जस्ट दिखाने के लिए ये लोग करेंगे, ये आगे समय बताएगा। लेकिन इनका कहना है कि हम इंक्लूसिव गवर्नमेंट करेंगे। इसके अलावा शरिया लॉ के ऊपर क्या बेस्ड होगा ये गवर्नमेंट, देखिए इन्होंने क्लियरली कह दिया है कि जो भी हमारा गाइडिंग लाइट है, एक जो दिशा दिया जाएगा, सरकार किस तरफ जाएगी, क्या होना चाहिए सरकार में, वो डेफिनेटली शरिया के आधार पर ही होगा। शरिया क्या है, बेसिकली कुरान से कई सारी चीजें डराइव की गई हैं और जो बड़े बड़े स्कॉलर्स हैं इस्लाम के अंदर, उनके द्वारा जो बोला गया है वो एक प्रकार से कानून के तौर पर देखा जाता है, तो शरिया बन जाता है एक प्रकार का। तो अब देखिए क्वेश्चन यह है कि क्या जो शरिया है क्या वो जो यूनिवर्सल शरिया मतलब जो ज्यादातर माना जाता है, क्या उसको फॉलो करेंगे या तालिबान अपना खुद का इंटरप्रिटेशन करेगा शरिया का और अपना रूल करने की कोशिश करेगा। शरिया का अगर आप लिटरल मीनिंग देखोगे अरबिक में, इसका मतलब है the clear well trodden path to water, ठीक है, ये आपको देखने को मिलता है। और फाइनली यहां पर आपके मन में एक और क्वेश्चन आ रहा होगा, देखिए ये सारे सरकार की बातें चल रही हैं, ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन ये रेसिस्टेंस मूवमेंट का क्या हुआ? आपको याद होगा यहां पर पंजशीर ही एक ऐसा जगह बचा है जहां पर तालिबान कैप्चर नहीं कर पाया है, अभी तक कैप्चर नहीं कर पाया है 1996 से 2001 के बीच में, मतलब आज तक पंजशीर को किसी ने कैप्चर नहीं कर पाया, चाहे वो आपका सोवियत आई हो, तालिबान का रूल रहा हो, या फिर अभी भी आप देखो तो पंजशीर कैप्चर नहीं हुआ है। तो देखिए वहां पर जो लीड किया जा रहा है उसको अमरुल्ला सलेह जो वाइस प्रेसिडेंट थे अभी तक, अहमद मसूद जो कि अहमद शाह मसूद का बेटा है, उन लोगों के द्वारा ये पूरा प्रोटेस्ट कंटिन्यू किया जा रहा है। अब देखते हैं ये कब तक चलता है, क्या वो कामयाब हो पाते हैं। बहुत कम चांसेस हैं क्योंकि तालिबान इस समय काफी पावरफुल बन चुका है, बहुत सारे हथियार आ चुके हैं, देखना होगा होता है कि नहीं, बट अभी के लिए ये प्रोटेस्ट यहां पर जारी रहेगा। इनके द्वारा डेली कई सारे पिक्चर्स निकाले जा रहे हैं, वीडियोस निकाले जा रहे हैं कि देखिए हम डटे हुए हैं यहां पर तालिबान से लड़ने के लिए। तो लेट्स सी क्या होता है, बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी प्रेजेंट में सिचुएशन है सरकार को लेकर, जो भी कुछ आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हैं भारत के अंदर सुप्रीम क्या है? जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो ब्रिटेन में अगर आप देखोगे जो सुप्रीम है, सुप्रीम का मतलब क्या, उससे ऊपर कुछ भी नहीं है, तो पार्लियामेंट वहां पर सुप्रीम माना जाता है। मतलब कि इवन ब्रिटेन के अंदर अगर आप देखिए, इंग्लैंड के अंदर, तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट का भी कोई भी डिसीजन हो, कुछ भी हो, पार्लियामेंट उसको उसको रद्द कर सकता है। मतलब पार्लियामेंट ने अगर कोई चीज बोल दिया तो उसको फिर कोई काट नहीं सकता। ब्रिटेन के मैं बात कर रहा हूं, तो वहां पर पार्लियामेंट सुप्रीम है। भारत के अंदर सुप्रीम क्या है, क्या आप बता सकते हो? चार ऑप्शन है, इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए और वहां पर जाकर सारे कोर्सेज अवेल कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.